नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, मकर राशि वालों के लिए ये नवंबर का महीना कैसा रहने वाला है उसकी जानकारी देने का प्रयास करते हैं। अगर हम मकर राशि वालों के स्वास्थ्य की बात करते हैं या धन धान्य और कुटुंब की बात करते हैं तो बहुत ही अच्छा आपके लिए रहने वाला है, हर क्षेत्र में अच्छा रहने वाला है। और इसी के साथ अब अगर हम मित्र वर्ग, भ्रातृ वर्ग की बात करते हैं तो वहां पर राहु विद्यमान है। भाइयों के साथ या मित्रों के साथ कोई ना कोई अनबन हो सकती है। अगर हम प्रॉपर्टी संबंधी बात करें या वाहन संबंधी बात करें या यश प्रतिष्ठा संबंधी बात करें तो वहां का मालिक आपके जो है अपने स्थान से चौथे स्थान के ऊपर गया हुआ है, नीच राशि के अंदर वो विद्यमान है, लेकिन फिर भी वो केंद्र में होने के कारण से अच्छा ही फल देगा। विद्यार्थियों की बात करें या संतान संबंधी अगर बात करें तो यहाँ का जो मालिक है, विद्या का मालिक, वो बारहवें स्थान में गया हुआ है। तो यहाँ पर विद्या के प्रति अरुचि होना या ध्यान अपना कहीं भी ऐसी जगह पर जाना, बार बार ध्यान उधर ही जाना, यानी अपने जो है कहीं कोई भी अफेयर की तरफ बढ़ना या फिर पिक्चरों की तरफ बढ़ना या फिर केवल मोबाइल में लगे रहना या फिर आमोद प्रमोद में लगे रहना, इस प्रकार की स्थिति बन सकती है, इसको सुधारिएगा। अगर आपके शत्रुओं की बात करें तो शत्रु पक्ष के लिए शत्रुओं से भी लाभ है, कर्जों में भी लाभ है और रोगों में भी आपको लाभ होगा। लेकिन दाम्पत्य जीवन जो है ये थोड़ा सा कटुतापूर्ण रह सकता है, उसका ध्यान रखा जाए। दैनिक व्यापार उसमें भी उतार चढ़ाव आ सकते हैं। और अगर भाग्य संबंधी बात करें तो भाग्य आपका बहुत अच्छा चलेगा। कर्म संबंधी बात करें तो कर्म के स्थान पर सूर्य वहां पर विद्यमान है। कोई भी व्यापारी वर्ग है तो उसको ध्यान रहे कि कोई राजकीय समस्या सामने ना आ जाए। बाकी लाभ और खर्च आपके सुचारू रूप से चलेंगे। अब मैं आपको दैनिक राशिफल देने का प्रयास करता हूं। जो आपके एक और दो तारीख है वो आपकी एक, दो और तीन, चार तारीख, ये आपके कर्म के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में, नौकरी के क्षेत्र में, लाभ के क्षेत्र में अच्छा परिणाम देंगे। लेकिन आपके लिए पांच, छह, सात तारीख ये कहीं भी इन्वेस्टमेंट की नहीं है, कहीं भी लेन देन की नहीं है, वरना नुकसान हो जाएगा। और अगर हम बात करें आगे दस ग्यारह तारीख की, सॉरी आठ नौ तारीख की, तो आठ नौ तारीख, दस ग्यारह तारीख और बारह तेरह तारीख, ये आपके छह दिन आपके इस मंथ के सबसे बढ़िया दिनों में से गिने जा सकते हैं। इसमें अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। काम आपके रुके हुए हैं वो आपके पूरे होंगे। कोई भी राजकीय वृद्धि, पद वृद्धि इसके अंदर जो है आपको हो सकती है। राजनेताओं से भी आपको लाभ हो सकता है। अठारह उन्नीस तारीख ये आपके कहीं भी विवाद उत्पन्न कर सकते हैं, तो उससे आपको सतर्क रहना चाहिए। और बाकी बीस, इक्कीस, बाईस तारीख दाम्पत्य जीवन में अच्छा रहेगा, दैनिक व्यापार के अंदर अच्छा रहेगा और सुखद परिणाम इसके अंदर निकलेंगे। तेईस चौबीस तारीख आपके स्वास्थ्य के लिए थोड़ी सी कमजोर रह सकती, लेकिन इसके पश्चात पच्चीस तारीख से लेकर के तीस तारीख तक आपके लिए आनंद ही आनंद है, सुख ही सुख है और उसके अंदर आपके हर कार्य पूर्ण होंगे। ये जानकारियां मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और जो भी कुछ आप जानना चाहते हैं वो जान करके आप लाभ उठा सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, जन्म की जो आपकी असली तारीख, असली समय है, वो आपका होना जरूरी है, तभी हम आपका कुछ सहयोग कर सकते हैं। नमस्कार।